देश मेरा जल रहा है आग लगी है सीने में हुक्मरा सव्यफ्त है खून गरीब का पीने में तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूँ घायल भारत चीख रहा है चीख सुनाने आई हूँ मैं आरक्षी खुश्बु चोहान केंद्रे रिजर पुलिस बल आज सदन की राय से असहमत होते हुए वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तुत करूँगी महोदय दर्द हद से तब गुजरने लगता है जब मेरी आखों के सामने ताज, पुलवामा, 36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के दरश्य सा महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों के अनुपालना करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है, महोदय आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत, आजकल फेहराने से जादा मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूँ, महोदय तो उस दिन फट गया जब बुड़ी मा अपने बेटे के चित्रों को देख कर बोली कि साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते, मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ, महोदय आज इन मानवा धिकारों के कारण, इन आतंक्यों के बं पूर गया, मांका सिंदूर गया, नन्यनोनिहालों की लंगोटियां चली गई, छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई, और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब, मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई, महोदय किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना कदर बंदे हुए हैं कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं, क्योंकि महोदय भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता है, वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली गोली को य नहीं लगनी चाहिए, यदि ऐसा हुआ, तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा, नहीं तिल का तार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी, और महोदय मानवादिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना, कोई वीरता नहीं, एक आत् हमारे देश का जवान, इन आतंकवादियों, इन पत्थरवाजों से डरता है, क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली, अगर टार गेट को हिट नहीं भी करेगी, तो अभी 400 मिटर तक जाएगी, और यदि इस बीच, वो किसी निर्दोश को लग क्योंकि आज हमारे देश के हालात कुछ ऐसे हो गए हैं कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है, हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है, अरे हम ही तो बुनियाद हैं आंत्रिक सुरक्षा की, और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है, महोदे, जब पुल अजल हम सरमिंदा हैं, जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं, तो सारे मानवादिकार के ज्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं, तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने, कि तुम एक अफजल को मारोगे, हर घर से अफजल निकलेगा, तो मैं भारत की वेट तुम सिंग बन कर दहार दो, और एक तिरंगा जंडा उसकनहिया के सीने में गार दो, महोदै, अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते हुए, मैं सर्फ इतना ही कहना चाहूंगी, कि मुझे अफसोस है, अपने देश की नियाएक प्रकर्या पर जहां आज भी, रात क बारा बजे, अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोजनिया एले के दरवाजी खोल दिये जाते हैं, ऐसे देश से मानवादिकारों के अनपाहला करते हुए, आतंकबाद और उग्रवास से कभी नहीं निप्ता जा सकता, मानवादिकार के नाम की दुहाईयां देने वालो सीमा पर लड़ा नहीं जाता, चर्कों से शोलों के आगे, रामायर पढ़ी नहीं जाती, सीमा पर गोलों के आगे, धर्ती के घोर गुहाँ से को एक सूरज ही हर सकता है, क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है, जैहिन चैभारत